एक अच्छी फ़ोटो खींचने के लिए जितना ज़्यादा एक अच्छा कैमरा मायने रखता है, उससे कई ज़्यादा मायने रखता है एक प्रॉपर lighting. Hello guys, मेरा नाम है अभिषेक एंड आप देख रहे हैं Abhishek photography studios. I am an engineer and मैंने photography में डिप्लोमा भी किया हुआ है। सो जो भी मैंने इतने सालों में थोड़ा बहुत सीखा है वो मैं आपसे इस वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा। सो आज का वीडियो एक ट्यूटोरियल वीडियो होने वाला है जहां पे मैं बताऊंगा क्यों लाइटिंग इंपॉर्टेंट है photography में। विदाउट लाइटिंग आप एक अच्छा कॉम्पोजिशन क्रिएट नहीं कर सकते। साथ ही post processing and editing tips भी दूंगा कि कैसे आप ओवर एक्सपोज या अंडर एक्सपोज फोटोग्राफ्स को पोस्ट प्रोसेसिंग में एडिटिंग से सुधार सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do hit the bell icon and subscribe button को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। So first of all, photography क्या होती है? With the help of a device that is a camera, you simply capture and record the pattern of lights, colours and shades. So lighting को कंट्रोल करके you will be actually controlling the texture and shades of a photo. So basically today we will learn how direction, brightness and color of lights are being manipulated for creating a certain effect of photograph. Lighting and exposures are used to create effects such as low key, high key. So firstly मैं बात करूंगा कि क्या क्या चीज़ें आपको prior to clicking photos setup करनी है, lightings कैसे लगाना है, कौन कौन से different types of lights होते हैं अगर आप artificial lights use कर रहे हैं, या सन के positions को consider करके आप कैसे डे लाइट में एक अच्छी photos ले सकते हैं। So जो भी photos click करने के पहले का setup है या जो भी चीज़ें आपने अपने माइंड में रखनी है वो सारा कुछ पहले डिस्कस करेंगे। After that at the end I will give you few tips about post processing में कैसे उन्हें एडिट कर सकते हैं। सो कैमरा का exposure एडजस्ट करने के लिए you have three things: ISO, aperture and shutter speed. But बहुत से लोग exposure एंड शटर स्पीड को एक ही मानते हैं। ना अगर आप फ़ोन कैमरा यूज़ करेंगे तो आपको पता होगा कि उसमें आप अपर्चर एडजस्ट नहीं कर सकते because phone camera के जो सेंसर है वो फिक्स्ड अपर्चर के साथ आते हैं। So you can only adjust this shutter speed and ISO to play with the exposure. So basically जब भी आप फोटोज़ लेते हैं तो मैं तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यही टिप दूंगा कि मैनुअल मोड में यूज़ करें, चाहे आप फ़ोन का कैमरा यूज़ करते हैं, चाहे एक DSLR mirrorless camera use करते हैं, always shoot in manual mode. तभी आप अंडरस्टैंड करेंगे कि कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं एक पर्टिकुलर कंडीशन में exposure को, कितना लाइट आ रहा है, कितना आपको चाहिए अपने फ़ोटो के लिए, so that you can control easily. ISO को आप कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ से आप अपर्चर को कंट्रोल कर सकते हैं।
Then आप शटर स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। So first thing will be कि always use manual mode, auto mode use करना बंद ही कर दीजिए। नाउ इसमें दो चीज़ें हैं, day lighting condition and artificial lighting. So day lighting obviously sun से आपको मिलती है एंड आर्टिफिशियल लाइटिंग्स के लिए source lamp, diffuse bulbs, flash lights वगैरह यूज़ करते हैं। सो अगर मैं अपनी बात करूँ तो 70 to 80% of the time I click my photos in day light condition, क्योंकि it is not easy. अगर आप एक इंडिविजुअल फोटोग्राफर है, आपके पास बड़ी टीम नहीं है या आप एक यूट्यूबर है, तो आपको पता होगा कि अपने साथ रिफ्लेक्टर्स या बड़े लाइट्स कैरी करना it's not easy. So better है डे लाइट कंडीशन में आप फ़ोटोज़ क्लिक करने का ट्राई करें। बेसिकली मैं तो वही करता हूँ। एंड नाइट कंडीशंस में भी आप फ़ोटो ले सकते हैं by playing with ISO and shutter speeds. But पहले समझते हैं कि किस तरह के फ़ोटोज़ आप ले सकते हैं या बेसिकली फ्रेमिंग क्या होती है। एक फ़ोटो आप क्लिक कर रहे हैं तो उसका कॉम्पोजिशन आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं, थोड़ा सा एक मैं इसके बारे में बता देता हूँ आपको कि subject, object, foreground, background, middle ground, ये सब क्या होता है। तो आपको काफ़ी कुछ आइडिया होगा फ्रेमिंग के बारे में कि कॉम्पोजिशन आपको कैसे करना है। मैं रूल ऑफ थर्ड्स या रिड्यूस क्लटरिंग वगैरह या रूल्स के बारे में नहीं बताऊंगा, बट सिंपली यहाँ पे ऑब्जेक्ट की बात करूँ तो किसकी फोटोग्राफ है, that is the object. And इसमें अगर आप किसके बारे में ये फोटोग्राफ है, so that will be the subject of the photograph. अगर आप इस फोटो को देखते हैं तो यहाँ पे जो सेंटर में आपको दिख रहा है that is a subject, क्योंकि ये पूरा फोटो इसी के बारे में है। So you want to show the personality of this person and इसीलिए आपने इसे सेंटर में रखा है, hiding all other things. So basically portrait photography में सब्जेक्ट्स को आप सेंटर में ही रखते हैं। And now foreground, middle ground, background को समझने के लिए ये फोटो परफेक्ट एग्जांपल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लेंस के सबसे पास है that is foreground, and जो फिर मिडिल में पड़ता है that is a middle ground, and जो बैकग्राउंड में आपको दिख रहा है that is all background. So अब लाइटिंग को थोड़ा समझते हैं। इस फोटो को आप देख सकते हैं, ये different hours of the day में इस फोटो को खींचा गया है। सो लोकेशन सेम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर अलग अलग टाइम पे आप जाके फोटो खींचेंगे तो कैसा आपको कलर कॉम्पोजिशन यहाँ पे मिलता है। एंड डे लाइट में जब भी आप फोटो खींचते हैं तो गोल्डन आवर्स का यूज़ आप कर सकते हैं। Golden hours means 1 hour before evening या फिर 1 our after sunrise. ये जो special golden hours of photography कहा गया है, इसे इसीलिए ही कहा जाता है क्योंकि इस टाइम पे फ़ोटोज़ बहुत ही ज़्यादा शानदार आते हैं due to the placement of sun obviously.
आप इस फोटो को भी एनालाइज कर सकते हैं। देखिए कैसे पीछे बैकग्राउंड में सन को रखा गया है एंड उसकी लाइटिंग पीछे से पड़ रही है। ऑल्दो फेस क्लियर नहीं है, but this is also a style of composition. देखिए सिंपल रूल है, जितना ज़्यादा आप फोटोज़ खींचेंगे, जितना ज़्यादा दूसरों के फ़ोटोज़ आप एनालाइज करेंगे और उन्हें समझेंगे कि कैसे उन्हें खींचा गया है, सो उसे आप रीअप्लाई कीजिए। Try to click with your phone और your DSLR you have, और जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे it will make you perfect and आप उतना ज़्यादा डिफरेंट कॉम्पोजिशंस आपको समझ में आने लगेगा। चलिए अब बात करते हैं आर्टिफिशियल लाइटिंग की। अगर मैं अपनी बात करूँ तो 4 टाइप्स ऑफ आर्टिफिशियल लाइट्स मैं यूज़ करता हूँ। So first one is ring light, जो मैंने खुद बनाया है। सेकंड वन is 1000 watt एक lamp light. Then the third one is portable LED light, इसे कैरी करना इजी होता है। एंड सॉफ्ट अम्ब्रेला लाइट जिसे मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ, एंड सो इसे भी मैंने खुद ही बनाया हुआ है। एनीवेज, not just indoor के लिए, आपने देखा होगा कि बहुत लोग आजकल आउटडोर शूट्स के लिए भी आर्टिफिशियल लाइट्स यूज़ करते हैं। सो चलिए देखते हैं कितने डिफरेंट स्टाइल ऑफ photography की जा सकती है आर्टिफिशियल लाइट्स को यूज़ करके। सो इंडोर में जब भी आप फोटो ले तो जो भी मॉडल है उनका फेस का टेक्सचर समझ के देख कर ही लाइट्स यूज़ करें। If you want to play with the personality of the model, you might want to experiment with more severe lighting options like Rembrandt और स्प्लिट लाइटिंग। एंड यहाँ पे आप थोड़ा ड्रामा कम करने के लिए आप रिफ्लेक्टर्स का भी यूज़ कर सकते हैं। Now let's see कौन कौन से different style of lightings use की जाती है डिफरेंट photography आउटपुट्स पाने के लिए। सो फर्स्ट वन है front light. Front light occurs when the light source is directly in front of your subject. So this can result in a limited amount of shadows. Shadows आपको पीछे की तरफ ही ज़्यादातर मिलेंगे, साइड में या फेस में आपको कोई भी शेडो नहीं मिलेगा। अगर आप देखते हैं कि सब्जेक्ट के फेस में रिंकल्स हैं या फेस क्लीन नहीं है, ब्लेमिशेस हैं, तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हैं फ्रंट लाइट का। वैसे सिमेट्री photography के लिए भी इसे बहुत ज़्यादा प्रेफर किया जाता है क्योंकि शेडोज़ आपके फ्रेम में बहुत ही कम दिखाई देते हैं, ना कर बराबर। सो नेक्स्ट है बैकलाइट्स। बैकलाइटिंग फोटोज़ वो होते हैं जहाँ पे लाइट सोर्स को बिहाइंड the subject रखा जाता है। आपने देखा होगा कुछ फोटोज़ में सब्जेक्ट सेंटर में, लाइट सोर्स पीछे है एंड कैमरा सामने से उसे शूट कर रहा है। सो ये बैकलाइट photography का एक एग्जांपल होगा। Now soft light. Now soft light photography क्या होती है? Soft lighting occurs when your light source is diffused. Studios में आपने देखा होगा, या अभी जो मैं लाइट सोर्स यूज़ कर रहा हूँ ये एक डिफ्यूज लाइट है, अम्ब्रेला लाइट्स जो यूज़ करते हैं। Now hard light क्या होता है? The opposite of soft और diffuse light is hard light. When the light source is pointed directly at your subject, it results in high contrast और intensity, bright whites and dark shadows आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे। Rim light. Rim light can be created using a form of backlighting where the light is at an angle from behind और above. यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह की photography को रिम लाइटिंग photography कहा जाता है। Next one is loop lighting. Loop lighting is a specific technique used for portrait. जैसे आपने कुछ फोटोज़ में देखा होगा इस तरह के फोटोज़ में जहाँ पे नोज़ का या आइज़ के शेडोज़ या चिन के शेडोज़ को डाउन टू the neck जो शेडोज़ पड़ते हैं। सो ये लूप लाइटिंग photography का एक टाइप है। So next in the list is broad lighting. इस टाइप का फोटोज़ आपने देखा होगा जहाँ पे एक साइड थोड़ा डार्क है, एक साइड ब्राइटन है। ब्रॉड लाइटिंग photography इसे कहा जाता है। So next is short lighting photography. In this case the side of the camera that is closest to the camera is in shadow, whereas the farthest side is in light. ये ऑपोजिट है ब्रॉड लाइट के। स्प्लिट लाइटिंग। स्प्लिट लाइटिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है आजकल। When the light hits your subject at 90 degree angle, that is called split lighting. So ये था सारा लाइटिंग के बारे में, artificial lights and day lights के बारे में भी हमने बात कर ली। अब चलिए बात करते हैं पोस्ट प्रोसेसिंग के बारे में कि आपने फ़ोटोज़ तो खींच लिया, अब आप देख रहे हैं कि इसे और कैसे एनहेंस कर सकते हैं या शेडोज़ को थोड़ा और डीपन या वाइट्स को थोड़ा आप कैसे और एनहेंस कर सकते हैं। तो मैं अपनी बात करूँ तो एडोबे का Lightroom and Photoshop Express phone में मैं यूज़ करता हूँ। लाइटरूम मैं अपने सिस्टम में पीसी में भी यूज़ करता हूँ। सो जो भी फ़ोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर आप यूज़ करते होंगे, स्नैपसीड वगैरह भी चलेगा। सो जो भी आप कंफर्टेबल है आप यूज़ कर सकते हैं। मैं जस्ट आपको शो करूँगा कि बेसिक थिंग्स यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें मैं एडजस्ट करता हूँ। यहाँ पे बेसिक चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ से आप वाइट्स एंड ब्लैक लाइट्स को कंट्रोल कर सकते हैं and you need to also play with little bits of saturation and vibrance ताकि कलर्स और ज़्यादा उभर कर आए। एंड बाकी और भी क्लैरिटी एंड शार्पनेस ये सब भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। Basically I wanted to say कि बहुत सारी चीज़ें हैं पोस्ट प्रोसेसिंग में, सो आप जैसे जैसे आप करेंगे, यूज़ करेंगे, you will get to know. So that's it for this video. I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। जो भी आपके सवाल सुझाव है आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। आप मुझे डीएम करके या कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सो अभी के लिए thank you for watching and धन्यवाद।